Hello everyone, welcome back to the video. So uh, my name is Sameeksha Daksh, MBBS batch 2020 at Government Medical College Badaun. So आज इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसी बातें करने वाली हूँ। मैं आज उन बातों का जवाब दे रही हूँ कि uh, कुछ NEET aspirants हैं, उन्होंने मुझसे बोला कि मैंने देखा है कि वो इस तरह से रहता है उनका एटीट्यूड कि अरे हमारी तो एज ट्वेंटी वन हो गई है, ट्वेंटी टू हो गई है, अरे अब तो हम बहुत लेट हो गए हैं, अब हम Medical College में जाने से क्या फ़ायदा है, है ना, वैसे ही इतने लेट हैं और कॉलेज में पहुंचेंगे तो कॉलेज में तो हमें सब चढ़ाएंगे, अरे तुम इतना लेट आए हो। और वहाँ पर तो सब बहुत यंग एज में, बहुत यंग एज में आ जाते हैं, सेवनटीन एज पर, सेवनटीन या एटीन पर आ जाते हैं। तो आफ्टर ट्वेंटी वो ये सोचने लगते हैं कि वो बहुत ज़्यादा अब एज हो चुकी है, अब तो बिल्कुल बेकार हो गया। ऐसा कुछ भी नहीं होता, है ना। हर किसी की लाइफ अलग होती है, हर किसी ने अपनी लाइफ में अलग चैलेंजेस फेस किए होते हैं। किसी को अच्छे से गाइडेंस प्रॉपरली मिल जाती है स्टार्टिंग से ही, किसी को नहीं मिल पाती है। हो सकता है कि आपके साथ आपकी कोई फैमिली प्रॉब्लम रही हो और किसी और के साथ नहीं है कोई फैमिली प्रॉब्लम, तो ये सब चीज़ें भी तो मैटर करती हैं। आप किन चीज़ों से गुजर के आए हो तब यहाँ आए हो, है ना, ये थिंग ज़्यादा मैटर करती है। क्योंकि आ, मैं सच बताऊँ, किसी और की MBBS की डिग्री ना आपको कुछ नहीं देने वाली है, जो देगी आपको आपकी खुद की डिग्री दे के जाएगी। इसलिए ये मत सोचो कि तुम डिग्री में addmission किस टाइम ले रहे हो, ये मैटर ही नहीं करता। क्योंकि मैंने खुद जब MBBS में addmission लिया था एट that time, यानी कि 2020 में, तब मैं खुद 23 ईयर्स ओल्ड थी। तो at the age of 23 मैंने MBBS में addmission लिया। तो हाँ, लेट हो गई हूँ, ठीक है, लेकिन मैं लेट हो गई हूँ, मेरे पास लाइफ के एक्सपीरियंसेस हैं, उन चीज़ों को मैं यूज़ करती हूँ, वो कहीं ना कहीं काम आएंगे। जो चीज़ें सीखी हैं वो कहीं ना कहीं काम आएंगी, और एटलीस्ट जो डिग्री है वो मेरी है, है ना। किसी और की तरफ नहीं देख रही मैं कि किसी और की डिग्री है, ठीक है, it's okay. इसलिए आप जो अपनी मेहनत से सफलता हासिल कर रहे हैं, that things matter. ये बिल्कुल सोचो ही मत कि कोई तुम्हारे बारे में ये सोचेगा कि बताओ फेलियर है, तो कोई बात नहीं। जो फेलियर होते हैं तो फेलियर कोई बुरी चीज़ नहीं होती है, है ना। फेलियर होना अच्छी बात होती है, मैं तो यही मानती हूँ, क्योंकि मैं खुद सिक्स्थ अटैम्प्ट में जाके मेरा क्लियर हुआ था, है ना। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम फेस करते हैं, तो ऐसे नहीं है कि फेलियर आए हैं हमारी लाइफ में तो हम बहुत बेकार हो गए, जिसको स्टार्टिंग से लगातार लगातार सक्सेस मिल रही है वही अच्छा है, ऐसा नहीं होता है। अगर आपकी लाइफ में फेलियर्स हैं तो इसका मतलब आपने भी अलग चीज़ें सीखी हैं, और failures are the part of life. इसलिए don't think like this कि अरे हम तो बिल्कुल गए गुजरे से हो गए, नहीं, आप सबसे पहले अपनी वैल्यू करो, अपनी इज्जत करो, लोग अपने आप आपकी इज्जत करने लग जाएंगे, है ना। तो I hope कि थोड़ा सा positive attitude develop हुआ होगा आपका, है ना। तो don't think कि लेट हो गए हो, कुछ लेट वेट नहीं होता है। जब, अ, अच्छे, जब तुम्हें अकल आ जाए, जब तुम अच्छे से काम करने लग जाओ, वही राइट टाइम है, ठीक है। क्योंकि तुम यहाँ इस दुनिया में अपनी ज़िंदगी जीने आए हो, अपने आप को ग्रो करने आए हो और अपनी लाइफ अच्छी बनाने आए हो और दूसरों को हैप्पीनेस देने आए हो, ठीक है ना। तो कुछ मत सोचो फालतू, तो बस जियो, बस अपनी पूरी मेहनत करो इस चीज़ के लिए कि मैं अपने आप को ग्रो कर लूँ सो that कि मैं दूसरों की हेल्प कर पाऊँ, ठीक है। तो बस इसी positive attitude के साथ अपनी पूरी जान लगा के मेहनत करते रहो। एक दिन तुम्हें तुम्हारी मंजिल, तुम्हारा सपना ज़रूर साकार होगा और तुम भी आराम से खुशी से जी पाओगे अपनी। और अपने आप को किसी से कंपेयर मत करो, बिल्कुल भी अपने आप को बिल्कुल भी किसी से कंपेयर मत करो। बस अपना काम करते जाओ, पूरी जान लगा के मेहनत कर दो, है ना, और एक दिन ज़रूर तुम्हारा सपना भी साकार हो जाएगा। All the best.